इस सत्र में हमें जानकारी मिलने वाली है कि हम सोशल मीडिया के जो हमें ये शस्त्र मिला है, इसका हम सही प्रकार से उपयोग किस प्रकार से करें, देश हित में इसका हम उपयोग किस प्रकार से करें। ये इस विचार पे हमें आज दिन भर के तीन सत्र हैं और इस पे हमें आज विचार करने का मौका मिलेगा और जो हमारे इसके एक्सपर्ट हमारे बीच में है वो हमारे बीच में आज इसके विचार भी रखेंगे।
सभी को नमस्कार। माननीय कृपाशंकर जी, उमेश उपाध्याय जी, त्यागी सर, देशभक्त श्रोतागण व उपस्थित मातृशक्ति को मेरा बहुत बहुत अभिनंदन। मैं आज के सत्र की के इस चर्चा की जो प्रारंभ है वो श्री अरबिंदो घोष के एक एक कथन के साथ करना चाहता हूँ। उन्होंने कहा था कि मैं मानता हूँ कि भारत के पतन का मुख्य कारण ना तो गरीबी ही है, ना ही धर्म या धर्म भावना या आध्यात्मिकता की कमी है, अपितु विचार शक्ति का ह्रास ही हमारे पतन का मूल कारण है। उन्होंने कहा था कि ये जो ज्ञान की जननी, ये ज्ञान की मूल भूमि थी, ये अज्ञानता की भूमि बन गई कतिपय कारणों से। वो एक अलग विषय है, उसमें आज हमें नहीं जाना है। तो राष्ट्रवादी परिप्रेक्ष्य में अगर हम इस सोशल मीडिया को देखें तो वो उस वो जो अज्ञानता हमारे समाज में तरह तरह की भ्रांतियाँ, बहुत सारी आपस में दुर्भावना जो फैल गई, उसको जो ख़त्म करना ही सोशल मीडिया के हमारे द्वारा उपयोग का जो है मूल उद्देश्य होना चाहिए। हमारी धर्म, संस्कृति, इतिहास, हमारी क्षमताओं और हमारे विरोधियों के का भी जो असली चेहरा है उसको लेकर चहुं और तरह तरह की भ्रांतियां फैली गई हैं, फैलाई जा रही हैं और आगे भी फैलाई जाती रहेंगी। और इस अज्ञान का प्रतिकार करने में सोशल मीडिया की एक बहुत प्रमुख भूमिका रही है। कैसे एक समय पर मेन स्ट्रीम मीडिया को सोशल मीडिया ने सेंसर किया, जब उसे सेंसर करने वाला कोई नहीं था, वो एक फेज रहा है, उससे हम भली भांति परिचित हैं। हमने आपने उसमें एक भूमिका सभी ने निभाई है अपने अपने स्तर पर। गलत न्यूज़ फैला रहे पत्रकारों को भी हमने कई बार टोका होगा हम सभी ने। लेकिन ये कि वो फेज़ अब धीरे धीरे जो है ख़त्म हो रहा है। लोग बहुत सा पहचानने लगे हैं कि एमएसएम के अंदर क्या चीज़ें कई बार चलती हैं और किस एजेंडा के साथ वो चलाई जाती हैं। लेकिन इस अज्ञानता, झूठे तथ्यों और छिछले तर्कों पर आधारित जो भारत विरोधी विमर्श है, उसको सही तथ्यों से काटना और तर्कों से काटना, ये जो है ये हमारी प्राथमिकता होनी चाहिए। तो एमएसएम तो एक्सपोज हुआ, लेकिन जो भारत विरोधी शक्तियां थी उन्होंने क्या किया कि उन्होंने बहुत से चेहरे राष्ट्रीय स्तर पर, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ऐसे आगे किए जो देखने में लगते हैं कि वो बिल्कुल ही स्वतंत्र हैं, इंडिपेंडेंट हैं, उनका कोई एजेंडा नहीं है। जैसे एक छोटा सा नाम है ग्रेटा थनबर्ग, जिनके जिन्होंने जिनके द्वारा वो टूल किट जो बहुत ही चर्चा में रही वो लीक हुई। तो सबसे पहले तो हमें इस स्ट्रेटेजी को समझना होगा, क्योंकि अभी भी क्या होता है कि जब कोई ऐसी घटना होती है विवादास्पद जिसमें भारत के विरुद्ध एक नैरेटिव बनाने की या हमारे समाज के विरुद्ध एक नैरेटिव बनाने की कोशिश की जाती है, तो जनरली वो हम जो हैं जो एमएसएम के कुछ चुने हुए चेहरे हैं उन्हीं पर फोकस कर रहे होते हैं। लेकिन अब जो है चीज़ आगे निकल चुकी है, ऐसे इंडिपेंडेंट चेहरे जो हैं इन चीज़ों को ट्रिगर करते हैं। अब ये है कि मान कर चलिए कि 99.99% मामलों में तथ्य और सत्य हमारे पक्ष में होता है, लेकिन कई बार हम आलस्य कर जाते हैं या हम खुद ही उन तथ्यों से अनभिज्ञ होते हैं, या फिर हमारे साथ जो अत्याचार हो रहा होता है हम उसको इतना छोटा समझते हैं कि भाई हमारे आसपास कहीं छोटे शहर में, गांव में हुआ है, हमको वो उठाना नहीं है, हम उसको छोटा समझ के भूल जाते हैं। वो हमारे शहर के जो लोकल एडिशन होता है न्यूज़पेपर्स का, उसमें दबकर एक छोटी सी खबर आती है और वहीं दबकर रह जाती है। जबकि हमारे जो विरोधी हैं उनकी स्ट्रेटजी बिल्कुल अलग है। कल ही की घटना लीजिए, कर्नाटक में किसी गांव में एक चर्च में कोई पत्थर मार गया, एक कांच फूट गया, वो कल राष्ट्रीय सोशल मीडिया पर भी और आज के आप अखबार देख लीजिएगा, वो राष्ट्रीय हेडलाइन जो है वो बन जाएगी। सोशल मीडिया में तो कल ही बन गई थी वो। किया किस लिए गया? क्योंकि कर्नाटक सरकार एक मतांतरण विरोधी कानून ला रही है। तो वहां पर कई दिन पहले से ही जो चर्च के लोग थे उन्होंने बोलना शुरू कर दिया कि क्योंकि एक कानून लाया जा रहा है तो इससे हमारे समुदाय के विरुद्ध जो है एक समाज में घृणा फैल रही है। फिर अचानक से एक पत्थर आ जाता है और वो लग जाता है और वो राष्ट्रीय विमर्श का हिस्सा बन जाएगा। वो क्यों किया गया है वो सब आप भी बहुत समझदार हैं, वो कोई बताने की उसमें बात ही नहीं है। अब अब आप देखिए कि पिछले कई वर्षों में ये हमारा जो आलस्य या इस किस्म की जो छोटी घटनाएं हम नहीं उठा पाते हैं, उसकी वजह से हम लोगों को कई बार बैकफुट पे आना पड़ा है। जैसे गौ, गौ तस्करों पर जो है कई बार ग्रामीणों की भीड़ ने हमला किया, उसके लिए पूरे समाज को, पूरे देश को शर्मिंदा करने का प्रयास बार बार किया गया। चर्चों पे जैसे मैंने हमले का उदाहरण दिया, वो भी आ, हमला भी क्या कहें, मतलब एक बहुत ही मामूली सी घटना जिसको इंग्लिश में बोलते हैं ट्रिफल, कि आते जाते किसी का कंधा लग जाए एक दूसरे को और उस पर झगड़ा करने लगे, और वो कई मामले पता चला बाद में कि वो झूठे भी थे। लेकिन हम अप, हमने क्या किया, हमने ये तो कहा कि उन्होंने ऐसा किया वैसा किया, लेकिन हमने क्या किया ये आप सोचिए।
मेरी बात किसी को कटु लगे तो मैं क्षमा प्रार्थी हूँ उसके लिए। देखिए, गौ तस्करों द्वारा किसानों पर, बीएसएफ के जवानों पर, पुलिस के जवानों पर हमले की घटनाएं कोई दिन ऐसा नहीं जाता है जो भारत में नहीं होती, कोई दिन ऐसा नहीं जाता है। एक बहुत ही आम घटना है कि उन्हें जहां जहां रोकने का प्रयास किया जाता है वो अपनी पिकअप वैन को से कुचलने का प्रयास करते हैं। और ऐसे मतलब सैकड़ों उदाहरण हैं, दो घंटे लग जाएंगे अगर मैं सबको यहाँ पर चर्चा करने लगूं। एक छोटा सा उदाहरण देता हूँ, विगत जुलाई की बात है। ये एक स्पेशल पुलिस ऑफिसर थे रेवाड़ी में, राजेश कुमार जी। इनके ऊपर तीन वर्ष पहले गौ तस्करों ने पिकअप वैन चढ़ा दी थी और इनको कुचल कुचला गया और उसके बाद से ये कोमा में चले गए और ये तीन वर्ष तक कोमा में रहे और उसके बाद जुलाई में उनका देहांत हो गया। लेकिन हमारा जो हमारी जो असफलता कहिए या हमारा जो आलस्य कहिए, हम उन उनका उनका जो एक तो हमारी संस्कृति के प्रति बलिदान था जो गौ रक्षा के लिए उन्होंने किया, दूसरा अपने अपने एज पुलिसमैन अपने कर्तव्य का निर्वहन करते हुए जो किया, और एक भारत के आम नागरिक, क्या उन्हें हम वही सहानुभूति, क्या उनके परिवार को हम वही सब सहानुभूति दिलवा पाए जो तथाकथित दादरी जैसे मामलों में या जो झारखंड में मामला हुआ था बहुचर्चित, उस उसको लेकर हमारे विरोधी करवा पाए। तो ये हमें थोड़ा सा आत्मनिरीक्षण करने की आवश्यकता है। इसका अर्थ ये नहीं है कि मैं ये कोई अपील कर रहा हूँ कि हमें कोई भड़काऊ सोशल मीडिया पोस्ट करनी है, ये ये हमारा ये वो नहीं है मेरा, वो उस पर मैं उस विषय पर बाद में आऊँगा। तो इसी तरह आप अगर कोई भी ग्रामीण परिवेश से आता होगा तो वो जानता होगा कि ग्रामीण इलाकों में बहुत आम घटना है कि हिंदू मंदिरों की प्रतिमाओं को आए दिन क्षतिग्रस्त कर दिया जाता है, क्योंकि वो बहुत बड़े कैंपसेस नहीं होते हैं, छोटे-छोटे कहीं स्थापित होते हैं और सुबह को जब कोई लोग पूजा करने पहुंचते हैं तो पता चलता है कि रात को कोई प्रतिमा तोड़ गया। और दुर्भाग्यवश हमारा जो प्रशासन है उसकी ट्रेनिंग ऐसी है कि उसको बस बताया गया कि तुम्हें कानून व्यवस्था बना के रखनी है, उसे ये नहीं बताया गया कि क्या सही है ऐसे मामले में, क्या गलत है। तो उन्होंने एक वो बना रखा है कि आप इस किस्म की एक हज़ार खबरें भी अगर पढ़ेंगे तो पुलिस की ओर से यही बयान होगा कि कोई अर्धविक्षिप्त व्यक्ति था वो ये कर गया, और वो बात को दबाने के लिए अपने पास से ही खर्चा कर कर वो प्रतिमा पुनर्स्थापित कराते हैं और मामले को वहां दबा देते हैं। ठीक है, हमें हमें भी कानून व्यवस्था बिगाड़ने का या किसी को भड़काने का वो नहीं है, हमारी सबसे अधिक जो है जिम्मेदारी है कि देश में शांति व्यवस्था बनी रहे। पर प्रश्न यह है कि हम लगातार पीड़ित होते हुए भी विश्व पटल पर जो हमारे विरोधी तत्व हैं वो हमें जो है अत्याचारी के रूप में चित्रित करते हैं, और जबकि हम हैं पीड़ित। तो ये तब तक नहीं रुकने वाला है कि जब तक हम अपने ऊपर होने वाले हर छोटे-छोटे अत्याचार को कहीं ना कहीं दर्ज तो कराएं।
और वो दर्ज कराने का एक ही तरीका है, वो हमारे पास जो है, जो हमारी शक्ति में है, वो हमारा सोशल मीडिया ही है। अब हमें कोई भी उसमें भड़काऊ नहीं करना है बिल्कुल, जो लेकिन जो कुछ निचले स्तर में आपके न्यूज़पेपर के लोकल एडिशन तक सीमित है, वो कहीं ना कहीं राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर आना चाहिए। ये एक मेरी मतलब आपसे अपने चारों तरफ ऐसा कुछ भी देखें तो ज़रा इसको ज़रूर आप रेखांकित किया कीजिए। ये मेरा एक, देखिए हम हमको हर क्षण इस बात को लेकर सजग रहना होगा कि हम किस युग में जी रहे हैं। ये भारत विरोधी टूल किट्स का युग है, ये सोशल मीडिया लैंड माइंस का युग है। ऐसे चीज़ें पोस्ट की जाएंगी सोशल मीडिया पर जिससे समाज, हमारे समाज में हम लोगों में आपस में विद्वेष फैले, और वो इतना सही लगती है कई बार, मैं उदाहरण नहीं दूंगा क्योंकि फिर वो व्यक्तिगत उसमें आ जाता है, कई बार ऐसा सही लगता है कि हम खुद मतलब उद्वेलित हो जाते हैं। तो एक जो हमें ये चीज़ देखनी होगी कि चीज़ की गहराई तक हम जाने के बाद उस पर टिप्पणी करने का प्रयास करें। देखिए एक बात है कि तथ्य हमारे पक्ष में है, लेकिन अगर जरा भी हमसे तथ्यों में गलती होगी तो हम हमें पकड़ा जाएगा, क्योंकि बहुत सारे लोग सिर्फ इसी काम में लगे हुए हैं कि हमको झूठा सिद्ध करने के लिए। तो हमारे पास तथ्य हैं, लेकिन फिर, फिर भी हम किसी छिछली उस आधार पर टिप्पणी करें वो वो सही नहीं है। तीसरी चीज़ है स्टीरियोटाइप्स। स्टीरियोटाइप्स जो है वो मुख्यतः ग्लोबल लेफ्ट द्वारा क्रिएटेड हैं और ये काफ़ी समय से क्रिएटेड हैं। अब इन इन स्टीरियोटाइप्स को और गहरा एक प्रभाव दिया जा रहा है। जैसे कि एक ये मान के ही चला जाता है कि मेजॉरिटी हमेशा माइनॉरिटी का प्रोसिक्यूशन ही करती है। जैसे कि एक हमारे समाज में नैरेटिव है कि एक पर्टिकुलर कास्ट ही दूसरी पर्टिकुलर कास्ट का प्रोसिक्यूशन करती है। आप आप अभी एक उदाहरण देखिए, हमारे माननीय उप मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश के, उनके विरुद्ध एक जो जाति सूचक टिप्पणी की गई, वो वो किसी, मैं हालांकि जातिवाद यहाँ डिस्कस नहीं करना चाहता, लेकिन किसी अपर कास्ट के व्यक्ति द्वारा नहीं की गई, वो एक एक ओबीसी वर्ग से आने वाले ही नेता द्वारा एक जाति सूचक टिप्पणी की गई। तो अगर हम अपने समाज में ये जो जातिगत विद्वेष फैला हुआ है, तो ये जो समस्या है ये मल्टी डायमेंशनल है। तो अगर हम ही ये नहीं बोलेंगे कि ये मल्टी डायमेंशनल है, और जो लेफ्ट ने हमको नैरेटिव दिया है कि अपर लोअर को करती है और लोअर अपर को करती है, अगर हम खुद इसी में फंसे रहेंगे, अपना नैरेटिव हम खुद नहीं लिखेंगे, तो हम इस चक्रव्यूह को कभी नहीं तोड़ पाएंगे। इसी में एक दिन हम फंस के मारे जाएंगे। हो, क्योंकि कारण क्या है कि देखिए सत्ता में होना बहुत आवश्यक है, लेकिन सिर्फ सत्ता में होने से काम चलता नहीं है, क्योंकि जो हमारी जो नई पीढ़ी है उसको जो है ब्रेन वॉश किया जा रहा है तरह तरह से। तो इस चीज़ को हमें ध्यान रखना होगा। तो ये जो नैरेटिव है कि हमेशा मेजॉरिटी ही माइनॉरिटी का प्रोसिक्यूशन करती है, इसको अगर हम तोड़ना चाहते हैं तो हमें हर छोटे छोटे अपने ऊपर जो अत्याचार होने उन्हें तो जो है सामने लाना पड़ेगा। जो उन्होंने स्टीरियोटाइप्स बना के रखे हैं हमें उन्हें तोड़ना पड़ेगा कि हमेशा ऐसा ही नहीं होता है, पचास मामले ऐसे भी हैं, तभी ये जो भारत विरोधी हंगामा होता है ये बंद होगा, इन लोगों के मुंह तभी बंद होंगे। तो इसलिए अपने ऊपर हो रहे या अपने समाज पर हो रहे हो रहे अत्याचारों को पूरी मुखरता से उठाएं, लेकिन साथ ही ये भी ध्यान रखें कि जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं वो ज़्यादातर ग्लोबल लेफ्ट द्वारा ही कंट्रोल्ड हैं, और अगर आप कोई भी भड़काऊ शब्दों का प्रयोग करेंगे तो आपको डी प्लेटफॉर्म कर दिया जाएगा। जैसा कि सीधी सीधी सी बात है कि वो ट्रंप के साथ हुआ, ट्रंप जैसे शक्तिशाली व्यक्ति और उनके फॉलोअर्स के साथ हुआ। तो हमें जो करना है वो ये ध्यान में रखते हुए करना है, यज्ञ करना है पर अपने हाथ नहीं जलाने हैं। ये ये एक मेरा आपसे सुझाव है। दूसरी ये है कि एक हम क्या करते हैं, हम कई बार सिर्फ प्रतिक्रियावादी ही हो जाते हैं। जब कोई घटना होती है जिसको हमारे विरोधी एक बहुत बड़ा मुद्दा बनाते हैं, तब हम इन मामलों को लेकर खड़े होते हैं कि अच्छा देखिए देखिए वहाँ भी वहाँ तो आपके लोगों ने हमारे साथ ऐसा किया था। तो वो उस समय वो काम नहीं करता है, क्योंकि इसको जो एक सोफिस्टिकेटेड लैंग्वेज में, इंटेलेक्चुअल लैंग्वेज में वो बोलते हैं तो व्हाट अबाउटरी है कि two two wrongs doesn't make one right. तो बोलते हैं कि अच्छा वहाँ गलत हुआ तो अब आप बोल रहे, तो इसलिए जिस दिन हुई है आपके साथ घटना उसी दिन आपको वो उठाई जानी चाहिए, वरना उसके बाद अगर आप छः महीने बाद कोई और घटना होगी और उसके प्रतिकार के रूप में उस घटना को कोट करेंगे तो उससे कोई लाभ होने वाला नहीं है सभ्य समाज में जो कहलाता है। अब एक चीज़ जो और मैं आपसे कहना चाहता हूँ, जो अभी आदरणीय हमारे सी डी एस बिपिन रावत जी हमको छोड़कर चले गए इस समय, वो बार बार तकरीबन अपने हर ही लेक्चर में जहाँ जहाँ भी उनको बोलने का अवसर होता था वो 2.5 या टू एंड हाफ फ्रंट वार की बात बार बार कर रहे थे। एक फ्रंट वो पाकिस्तान वाला है, एक चीन वाला है, जो ये जो बाकी आधा फ्रंट है, ये आधा पॉइंट फाइव जो फ्रंट है वो यही फ्रंट है जिसके बारे में मैं पिछले पाँच सात मिनट से बोल रहा हूँ। और देखिए भारत का इतिहास ऐसा है कि हमें कभी बाहरी शक्तियों ने नहीं हराया है, आप उठाकर देख लीजिए। ये जो हाफ फ्रंट है यही यही निर्णायक साबित होने वाला है, और इस पे सरकारें और सेनाएं उस तरह आकर नहीं लड़ सकती जिस तरह हम और आप लड़ सकते हैं, क्योंकि ये जो हाफ फ्रंट है ये नैरेटिव्स के आधार पर खोला जाता है, समाज में विद्वेष फैलाया जाता है। कई अभी मामले अभी सामने आई हैं, कृषि कानूनों के हैं कई मामले, उसमें आप सब भी भली बात ही परिचित है, उसमें कोई ऐसी बात ही नहीं है। तो ये जो हाफ फ्रंट है, ये हमारा इतिहास यही बताता है कि हमारे यहाँ पर हमेशा समाज में एक ऐसा वर्ग रहा है समय समय पर, उसका किसी समुदाय से लेना नहीं, समय समय पर एक ऐसी विचारधारा के लोग रहे जिन्होंने राष्ट्र की मुख्य धारा से अलग हटकर बात की और जो वैश्विक शक्तियाँ भारत को गिराना चाहती थी उनके साथ हो गए वो। जिस जिस समय अलेक्जेंडर ने अफगानिस्तान, उस समय जो गांधार था वहाँ अपना कदम रखा था, वो क्रॉस कर कर पेशावर की तरफ भी नहीं आया था, उस समय ही तक्षशिला का राजकुमार आम्भी ने उसे संदेश भेजा कि आप आइए, मैं आपके साथ हूँ, और उस उसने सारे उसको मार दिखाए, जगह जगह घूमकर जो आज छोटे राज्य थे उनका दमन किया उसकी सेना के साथ मिलकर। ऐसे ही खानवा का युद्ध हुआ बाबर और राणा सांगा के बीच में, तो उस समय भी एक सिलादी नाम का सरदार वो बीच युद्ध में हजारों सैनिकों के साथ चला गया, वरना भारत का इतिहास कुछ और होता। तो ये हाफ फ्रंट सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और इसमें जो इंडिपेंडेंट दिखने वाले लोग ही इस हाफ फ्रंट को न्यूट्रलाइज कर सकते हैं, क्योंकि जो हमारे विरोधी हैं, मैंने जैसा उदाहरण दिया, उन्होंने कई इंडिपेंडेंट दिखने वाले लोगों को, चेहरों को खड़ा किया है, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी, राष्ट्रीय स्तर पर। तो जैसे कि एक उदाहरण है कि कई बार हम लोग हैशटैग्स पर बहुत जोर देते हैं, लेकिन वो थोड़ी सी अब एक पुरानी विधा हो गई है। उसका कारण ये है कि अब समाज में पता चल चुका है कि कोई हर हैशटैग जो चल रहा है सोशल मीडिया पर वो कहीं ना कहीं स्पॉन्सर्ड है, कोई कोई शक्तियां उसे चला रही हैं, चाहे वो हम चला रहे हो चाहे हमारे सामने वाले चला रहे हो। तो जो न्यूट्रल है, जो जो समाज में एक न्यूट्रल व्यक्ति घूम रहा है, जो स्विंग हो सकती है जिसकी ओपिनियन लगातार, देखिए जिसकी जो ओपिनियन बनी हुई है उसका तो कुछ नहीं, एक बहुत बड़ा वर्ग है जिस जो स्विंग हो सकती है, उस स्विंग वाले को ही हमें वही नैरेटिव से प्रभावित होता है। बाकी जिसके दिमाग में सब कुछ क्रिस्टलाइज हो चुका उसको आप नहीं समझा सकते, आसान नहीं है, जल्दी से तो नहीं समझा सकते। तो वो जो है उसको ये लगना चाहिए कि हम जो भी कुछ लिख रहे हैं हम किसी एजेंडा को आगे नहीं बढ़ा रहे हैं, कहीं से हम स्पॉन्सर्ड नहीं हैं। तो उसके लिए एक स्ट्रेटेजी जो बहुत अच्छी है कि हैशटैग्स की जगह कीवर्ड्स का यूज़ करिए कि देखिए जैसे कि स्वर्ण मंदिर में कुछ हुआ है और हम उसकी निंदा करना चाह रहे हैं या प्रशंसा करना चाह रहे हैं, तो हमें किसी हैशटैग की आवश्यकता नहीं है। उस दिन स्वर्ण मंदिर ही हेडलाइंस में होता है और वो अपने आप फॉर एग्जांपल Twitter पर ट्रेंड करने लगता है। तो हम जब मेंशन करेंगे तो वो अपने आप ट्रेंड में आएगी हमारी ओपिनियन। तो वो हैशटैग लगाने से, मैं ये नहीं कह रहा वो हमेशा ही खराब है, लेकिन कई बार वो उतना प्रभावी नहीं रहा है बहुत से मुद्दों पर। तो जो मैं बात कर रहा था, ये हाफ फ्रंट सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहने वाला है और हर हम आप ही इसको न्यूट्रलाइज कर सकते हैं सबसे अच्छी तरह से। ये देखिए जो पॉइंट फाइव है वो टू पॉइंट फाइव का ट्वेंटी परसेंट ही होता है, पर अगर मान के चलिए कि अगर आप ये नैरेटिव का युद्ध जीत गए तो आपने भारत विरोधी शक्तियों के विरुद्ध फिफ्टी परसेंट लड़ाई जीत ली, और फिफ्टी परसेंट के लिए हमारे सुरक्षा बल, हमारे जो इंटेलिजेंस एजेंसीज, उन पर भरोसा रखिए, वो बहुत सक्षम है, वो इसको जीत सकते हैं। तो इसी के साथ मैं अपनी बात को विराम देना चाहूँगा। बहुत बहुत धन्यवाद, और संपर्क टोली को और Prerna Media की टीम को भी मेरा बहुत बहुत अभिनंदन इतना अच्छा कार्यक्रम संभव करने के लिए।
बहुत बहुत धन्यवाद दिव्येश सोती जी हमारा मार्गदर्शन करने के लिए। और मेरे ख्याल से हमने सभी ने इन विषयों पर पहले भी सोचा होगा, लेकिन उनको जिस तरह से रखा है निश्चित रूप से हमारे लिए चिंतनीय है और हम इनसे सबसे कहीं ना कहीं प्रेरणा लेकर आगे अपना सोशल मीडिया पर अपने व्यवहार में कहीं ना कहीं परिवर्तन लाएंगे। मैं अब आज के सत्र के मुख्य वक्ता आदरणीय श्री उमेश उपाध्याय जी को आमंत्रित करना चाहूँगा कि वो हम सब का मार्गदर्शन करें। श्री उमेश उपाध्याय जी।
हम चर्चा कर रहे हैं विमर्श की, कि राष्ट्रीय विमर्श में सोशल मीडिया का हम उपयोग कैसे कर सकते हैं। यह विमर्श क्या है, इसको समझना आवश्यक है। मुकेश जी ने पहले बताया कि सोशल मीडिया का कितना बढ़िया उपयोग हो सकता है। दिव्य सोती जी ने भी बताया कि सोशल मीडिया एक टूल मिला है हमको जिसका हम बेहतर इस्तेमाल कर सकते हैं, अच्छे तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। इसलिए सोशल मीडिया के क्या लाभ हैं, कैसे उसने कंटेंट जनरेशन को डेमोक्रेटाइज किया है, यानी जो आप कंटेंट बनाते हैं वो डेमोक्रेटाइज हो गया है। अब मैं भी बना सकता हूं, आप भी बना सकते हैं, छोटी घटना को बड़ी घटना कर सकते हैं, इस्तेमाल कर सकते हैं, फ़ायदा उठा सकते हैं। हम सब जानते हैं, अभी उन सब घटनाओं की चर्चा करने की आवश्यकता नहीं है। एक के बाद अगर एक घटना बताई जाए कि कैसे लोगों ने लाभ उठाया, कोविड के समय कैसे लाभ उठाया, व्यक्तिगत रूप से कैसे लाभ उठाते हैं, मेडिकल कंसल्टेशन कैसे कर सकते हैं, डिजिटल इकोनॉमी कैसे हो रही है, पैसे का कैसे इस्तेमाल हो रहा है, एक सब्जी वाले को भी आप पैसा दे सकते हैं व्हाट्सएप के ज़रिए, ये सब आप जानते हैं। मैं अपनी बात को विमर्श पर केंद्रित करूंगा। यह विमर्श क्या है? यह विमर्श आज का है क्या, या आज खत्म हो जाएगा? दिव्य सोती जी ने एक घटना का उल्लेख किया कि कैसे कर्नाटका के अंदर एक चर्च पर पत्थर मारा गया। दिल्ली के चुनाव थे, दिल्ली वालों को मालूम होगा, मैं वसंत कुंज में रहता हूं, वसंत कुंज में भी एक चर्च पर पत्थर मारा गया था और दूसरे दिन वो घटना माइनॉरिटी के हेरेसमेंट के रूप पर प्रस्तुत कर दी गई। कल ही न्यूयॉर्क टाइम्स में एक बड़ा आर्टिकल आया कि कैसे भारत के अंदर क्रिश्चियंस का प्रोसिक्यूशन हो रहा है, क्रिश्चियंस के साथ अत्याचार हो रहा है। और आप अभी थोड़े दिन बाद अमेरिका की सरकार के द्वारा एक फ्रीडम ऑफ रिलीजन रिपोर्ट प्रकाशित होती है, उसमें इसका उल्लेख पाएंगे। ये जो न्यूयॉर्क टाइम्स में छपा है, तथ्य कुछ नहीं है उसमें। एक ही तथ्य है कि एक कहीं जाकर, अ, कुछ लोग, अ, अ, प्रार्थना कर रहे थे, उन पर जाकर, अ, धर्म परिवर्तन कानून का आड़ लेकर आक्रमण कर दिया गया। एक ही घटना उसके अंदर है, लेकिन वो करीब 5000 शब्दों का आर्टिकल है। ये विमर्श क्या है, फिर ये समझने की बात है। और इसलिए मैं अपने लैपटॉप पर कुछ घटनाएं वो विमर्श से ताल्लुक आपके जानकारी के लिए रखना चाहता हूं। 1492 में क्रिस्टोफर कोलंबस चलते हैं भारत के लिए, पहुंच जाते हैं अमेरिका। चलने से पहले क्या कहते हैं वो, वो मैं उद्धृत करना चाहता हूं और उसकी प्रासंगिकता है आज, इसलिए मैं बोल रहा हूं। वो उत-, वहां पर बोलते हैं, your highness, as Catholic Christians and princes who love and promote the holy Christian faith and are enemies of the doctrine of Muhammad and of all idolatry and heresy. जब आइडोलेट्री की बात कर रहे हैं तो हम हिंदुओं की बात कर रहे हैं। वो determined to send me Christopher Columbus to the above mentioned countries of India, भेज रहे हैं, और किस लिए भेज रहे हैं आगे वो रेखांकित करते हैं, to see the said princes, people and territories and to learn their disposition and the proper method of converting them to our holy faith. Christopher Columbus निकलते हैं, उनके दिमाग में कोई शक शुबा नहीं है वो किस लिए आ रहे हैं। ये 1492 की बात है। फिर एक और सज्जन निकलते हैं, उनका नाम है Vasco da Gama. Vasco da Gama निकलते हैं, वो भी ये कह के आते हैं, Portuguese in had in view one missionary and the other commercial purpose. The governor of Goa said in 1545, Goa आते हैं, पोर्चुगीज थे, 1545 में वो क्या कहते हैं, that they came to India with a crucifix in one hand and a sword in the other, and the spirit of the rule seems to be typified by a figure. एक उस गवर्नर ने एक मूर्ति बनाई, एक स्कल्पचर बनाया, और जिसको बोलते हैं viceroy arch of India Goa, एक संत सेंट, एक भारतीय के ऊपर उनका पैर रखा हुआ है और तलवार भारत की तरफ है। ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये किताब है L S S Omley, modern India in the West, ये 1941 में प्रकाशित हुई।
एक और सज्जन निकलते हैं जिनका नाम है sir H M Stanley. Sir H M Stanley एक रिपोर्टर थे, न्यूयॉर्क पोस्ट के रिपोर्टर थे, जिनको बाद में नाइटहुड दी गई। ब्रिटेन की संसद के अंदर सदस्य बने। उन्नीस सौ ले, उन्नीस सौ से लेके 1905 के अंदर लंदन से उन्होंने रिप्रेजेंट किया। एच एम स्टैनले निकलते हैं, भारत के लिए नहीं निकलते, गोवा वो निकलते हैं कांगो के लिए। वो क्या कहते हैं, जाने से पहले वो मैनचेस्टर कॉमर्स ऑफ इंडस्ट्री में एक भाषण देते हैं। Manchester chamber of commerce and industry में उनका भाषण है। वो कहते हैं, there are 50 millions of people beyond the gateway to the Congo and the cotton spinners of Manchester are waiting to clothe them. पहली बात कि मैनचेस्टर के जो व्यापारी हैं उनके कपड़े मिलों के जाएंगे। Birmingham foundries are glowing with the red metal that will presently be made into ironwork for them and the trinkets that shall adorn those dusky bosoms. और last line, and the ministers of Christ are zealous to bring them the poor benighted brethren into the Christian fold. चौदह सौ बानवे, पंद्रह सौ पैंतालीस, ये अठारह सौ सड़सठ। यही बात चर्चिल कहते हैं और यही बात पिछले साल और हर साल फ्रीडम ऑफ रिलीजन रिपोर्ट आती है अमेरिकी कांग्रेस की, यही कहती है। यह है विमर्श। सोशल मीडिया इस विमर्श को आगे बढ़ाने का पश्चिम का एक बहुत बड़ा औजार है। पहले तो यह क्लियर करें हम अपने दिमाग के अंदर। इसलिए कर्नाटक के चर्च पर पत्थर फेंके जाने की छोटी सी घटना है, लेकिन उसका इस्तेमाल इसी तरह से होगा जैसे बाकी कहानियों का हुआ। एक भी घटना निंदनीय है। फिर मैं बोलता हूं, हमसे ज्यादा टॉलरेंट, हमसे ज्यादा डेमोक्रेटिक रिलीजियस फ्रीडम देने वाला समाज नहीं है, लेकिन इस औजार का इस्तेमाल करके कैसे हमें ही कटघरे में खड़ा किया जा रहा है, यह महत्वपूर्ण है। यह समझना महत्वपूर्ण है उन लोगों के लिए जो इस विमर्श में सच्चाई के सेनानी हैं, सच्चाई के सैनिक हैं, आप में से सब लोग। जब तक हथियार को ठीक से समझेंगे नहीं, उसका इस्तेमाल भी ठीक नहीं होगा। वो कई बार स्वयं के ऊपर चल जाएगा। एक मैंने, चूंकि बात हो रही थी युद्धों की, तो एक बात मैंने पढ़ी थी कि भारत अचानक से युद्ध क्यों हारा, ये क्या हुआ? और ये बड़ा अच्छा सा वर्णन था। और जो अभी हमारे विदेश मंत्री हैं, उनके पिताजी थे सी सुब्रमण्यम साहब, वो बड़ा स्ट्रेटेजिक लिखते थे टाइम्स ऑफ इंडिया के अंदर। उनका एक लेख मुझे याद आता है, उन्होंने कहा कि भारत हाथी के कारण युद्ध हारा। क्यों? हाथी बड़ा बलवान था, एक समय था जब हाथी आ, हमारे आ, राजा लेकर जाते थे और दूसरे लोग डर जाते थे और हम लोग जीत जाते थे, या वो कुचल देता था। लेकिन बारूद का आविष्कार हुआ, उस हाथी को हमारे खिलाफ इस्तेमाल किया, दूसरे लोग आकर हाथी के ऊपर एक आ, गोली मार देते थे, वो पागल हो जाता था, हमारी सेनाएं हमारे हाथियों द्वारा कुचली जाती थी। समय के अनुरूप इन युद्धों में सही हथियारों का सही इस्तेमाल और सोशल मीडिया एक औजार है। कई बार वो साध्य भी है और साधन भी है, ये भी थोड़ा ध्यान रखेंगे। इसके मैं उसमें नहीं जाऊंगा, लंबी बात हो जाएगी। तो मैंने शुरू में कहा कि सोशल मीडिया ने कंटेंट सृजन का लोकतांत्रिकरण किया है, पर क्या ये सोशल मीडिया पूरा आपके हाथ में है? ह्यूमन हिस्ट्री में, मानवता के इतिहास में कंटेंट डिसेमिनेशन का इतना ज्यादा केंद्रीकरण और सेंट्रलाइजेशन कभी नहीं हुआ जितना सोशल मीडिया के जमाने में हो रहा है। आपके उपराष्ट्रपति के Twitter हैंडल को एक आदमी बंद कर देता है और आप तो उसी पर आश्रित हैं, बाद में माफी मांग लेता है। क्या ये एक्सपेरिमेंट था या गलती थी? सोचने की बात है। अभी जिक्र हुआ कि ट्रंप का सोशल मीडिया का नलका एक दिन पीछे से लाइन बंद हो गई और पाप निर्जीव हो गए, सोशल मीडिया में निर्जीव हो गए। अभी माननीय कृपाशंकर जी ने एक बहुत अच्छी बात कही, और यह बात कही कि आप एक दूसरे को पहचानिए, मिलिए, परिचय कीजिए।
Facebook से मिलना ही मिलना नहीं है, वो हथियार कभी मत छोड़िएगा। वर्चुअल से रियल वाला जो हथियार है, रियल दुनिया को जिस दिन हम छोड़ देंगे उस दिन हमारी ताकत क्षीण हो जाएगी। खाली वर्चुअल की दुनिया में फंसे मत रहिएगा। यह कृपाशंकर जी आज इस विमर्श में कह रहे थे। फेसलेस मत बने रहिए, फेस टू फेस पर रहिए, Facebook पर रहिए, पर फेस टू फेस को मत भूलिए, ये वो कह रहे थे। ये बहुत आवश्यक है। अब मैं आता हूं कि इस सोशल मीडिया के विमर्श को, मैंने आपसे कहा कि इस औजार को आप कैसे बेहतर तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। सोशल मीडिया ने एक परेशानी पैदा की, और मैं गुणों की चर्चा नहीं कर रहा अभी, गुणों की चर्चा आप लोग अच्छे से जानते हैं, सब बहुत बढ़िया तरीके से, मुझे कहने की आवश्यकता नहीं है। एक जो फेसलेसनेस दी है, और ये किताब का जिक्र करूंगा मैं, अगर आप लोग पढ़ पाएं तो अच्छा होगा। एक बहुत अच्छे थिंकर हैं, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के बहुत बड़े योद्धा हैं दुनिया में, Yuval Noah Harari, Y U V A L N O A H H A R A R I, Yuval Noah Harari एक इजरायली हैं, इजराइल को भी खूब गालियां देते हैं, लेकिन किताब बहुत अच्छी लिखते हैं। उनकी किताब है 21 लेसन्स फॉर 21st century, और उसके अंदर वो सोशल मीडिया का जिक्र करते हैं और खूब अच्छे से जिक्र करते हैं। हमको सोशल मीडिया को समझने में उससे आ, मदद मिलती है। वो ये कहते हैं कि ये जो इंफोटेक और बायोटेक का सम्मेलन हो रहा है, उससे दुनिया में बड़ी क्रांति हो रही है। अब देखिए, सोशल, मैं कहां आ रहा हूं, जब हम किसी को देख के हर्षित होते हैं या दुखी होते हैं तो वो ये कहते हैं कि एक केमिकल रिएक्शन तो है आपके ब्रेन के अंदर, वही आपको संचालित कर रहा है। तो इस केमिकल रिएक्शन को बदला जा सकता है क्या? इंफोटेक के द्वारा। सोशल मीडिया कंपनियां आजकल आपके और मेरे व्यवहार को संचालित कर रही हैं। आपके घर में छोटे बच्चे हैं, उनके पास फोन है, क्या आता है क्या नहीं आता आप कंट्रोल नहीं कर सकते, नियंत्रित नहीं कर सकते।
उसके पास पूरी जानकारी है। उमेश उपाध्याय कितनी देर सरस्वती शिशु मंदिर में रुके, गूगल के पास जानकारी है, क्योंकि मैंने गूगल मैप इस्तेमाल किया था। हो सकता है मेरा फोन बग हो रहा हो और मैं क्या बोल रहा हूं यह पूरी जानकारी होगी, इसकी जरूरत भी नहीं है। मैं Facebook पर क्या लाइक करता हूं, कू पर क्या लाइक करता हूं, क्या डिसलाइक करता हूं, कौन से खाने को पसंद करता हूं, कौन से खाने को नापसंद करता हूं, किस राजनीतिक विचार को पसंद करता हूं, किस पर गुस्से में लिखता हूं, ये तो मैं रोज कर ही रहा हूं। तो मेरी माइंडसेट की मैपिंग तो पूरी की पूरी है मार्क जुकरबर्ग के पास भाई। तो अभी उदाहरण के लिए दे रहा हूं, चुनाव आते हैं और मेरी एक माइंड की मैपिंग पूरी की पूरी है, उनको मालूम है क्या पसंद है क्या नापसंद है, वेजिटेरियन है नॉन वेजिटेरियन है, किस इशू पर गुस्सा होता है किस इशू पर गुस्सा नहीं होता, कितनी देर किस इशू पर पढ़ता है कितनी देर नहीं पढ़ता, ये सब मालूम है। तो फिर मुझको वैसी ही सामग्री भेजी जा सकती है और भेजी जाती है। तो मेरे मन को तो बदल दिया ना, मेरे मन को तो कंट्रोल कर लिया ना। तो ये सोशल मीडिया कंपनियां पूरे लोगों के मन को, चित्त को, और जब कंट्रोल कर लिया तो उसको बदलने की भी क्षमता रखते हैं। ऐसे प्रयोग हो रहे हैं और ऐसा लगा है कि यहां बदला जा सकता है। यह बड़ी चिंता की बात है। हम आह्लादित हो सकते हैं कि ये सोशल मीडिया तो बड़ी अच्छी चीज है, अच्छी है भी, इससे कैसे बाहर निकलेंगे? पहली बात, हमारे शास्त्रों में लगातार लगातार एक बात कही गई है, और कुछ भी पढ़िए आप, अहम को त्यागिए। कहते हैं ना, आप कहेंगे कहां शास्त्रों की बात, यहां अहम त्याग, ये तो भक्ति भक्ति की बात है। सोशल मीडिया आपके अहम को बहुत बढ़ाता है और आपको अविवेकपूर्ण काम करने के लिए कई बार बाध्य करता है। कैसे? पहले होता था कि मान लीजिए कि आपकी किसी से कोई बात हुई, झगड़ा हुआ, आप थोड़ा विचार करते थे, उसके बाद रिएक्ट करते थे, यही होता था ना। और झगड़ा होता, थोड़ी देर में क्रोध गिर जाता था और आपको लगता था यार बात तो सही कह रहा था, मैं ही खाम खां के लिए अटक गया। सोशल मीडिया आपको ट्रिगर हैप्पी बनाता है।
व्यक्तिगत संबंधों में, राजनीतिक संबंधों में, आप इसने ये कहा, इसने गाली दी, मैं सवा गाली देता हूं। किसी ने सवा गाली दी, मैं डेढ़ गाली देता हूं। और आप तुरंत तुरंत कुछ करते रहते हैं। पहली बात, सोशल मीडिया के सही इस्तेमाल के लिए तुरंत कुछ नहीं करने का है, सोचने का है, विचार करने का है, ये क्यों लिख रहा है, उसके बाद रिएक्ट करने का है। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है। तुरंत मत लिखिए, रुक जाइए, सोचिए, फिर सबको बदलने की कोशिश करने का नहीं है। हम लोग ना जिस विचार परिवार से आते हैं उसकी एक तकलीफ है, माननीय कृपाशंकर जी के सामने कह रहा हूं, हम सबको सोचते हैं कि वो हमारे जैसा बन जाए या स्वयंसेवक बन जाए, और इसके लिए प्रयास करने की कोशिश करते हैं। अरे वो तो भैया कुछ और छदम नाम से चल रहा है तो बदलेगा नहीं, आपके उसका इस्तेमाल करेगा। एक, एक सोती जी ने बात कही कि हमको कुछ लोगों को इंडिपेंडेंट रहने देना है। अभी एक वो है ना मुंतजिर साहब, बड़ा अच्छा बोलते हैं, बड़ा अच्छा लिखते हैं, तो कोई एक किसी कार्य, क्या नाम है, मनोज मुंतशिर, किसी ने कहा कि उनको अपने कार्यक्रम में बुलाते हैं। मैंने कहा भाई उसको छोड़ दीजिए, उसको छोड़ दीजिए, उसको लड़ने दीजिए, उसको पीछे से सपोर्ट कीजिए, उसको आपके मंच पर दिखना नहीं चाहिए। पर भाई लोग मानेंगे नहीं। ये एक ऐसी चीज क्रिएट करना, ऐसी फौज क्रिएट करना जो एक्चुअली इंडिपेंडेंट है। हम भी इंडिपेंडेंट हैं, लेकिन ये विमर्श की लड़ाई है, इसमें सही गलत कुछ नहीं है, इसमें टैक्टिकल होना चाहिए, स्ट्रैटेजिक सोच हमें रखनी चाहिए। मैंने कहा ट्रिगर हैप्पी नहीं होना, सबको मेरे को परिवर्तित करना है, ऐसी सोच के साथ सोशल मीडिया पर काम नहीं करना। हां, कोशिश करनी है अपनी बात को तर्कपूर्ण तरीके से, बिना गाली के रखना है, क्योंकि सोशल मीडिया पर जो सबसे बड़ा सवाल आता है, और वो आता है क्रेडिबिलिटी का, ट्रस्ट का। आप अगर लगातार बढ़िया लिखेंगे तो आपके प्रति क्रेडिबिलिटी पैदा होगी, ट्रस्ट पैदा होगी और आपकी बात को लोग मानेंगे। ये लंबा गेम है, एक दिन का नहीं, दो दिन का नहीं है। आप वॉरियर्स हैं, आपको ये करना चाहिए।
और आखिरी बात, चूंकि मेरा समय समाप्त हो रहा है, दो मिनट मैंने ज्यादा ले लिए, एक मिनट और लूंगा। सोशल मीडिया के स्ट्रक्चर को समझिए, एल्गोरिदम्स कैसे काम करती हैं, एल्गोरिदम के पीछे क्या है, कौन लोग काम करते हैं, ये समझने की और ऐसे वॉरियर्स क्रिएट करने की आवश्यकता है। सिर्फ सोशल मीडिया के यूजर्स बनाने से काम नहीं चलेगा, पीछे के लोग बहुत बनाने हैं। और युवल नोआ हरारी की बात से समाप्त करूंगा, वो ये कहते हैं कि जो सोशल मीडिया को आज बना रहे हैं वो लोग कौन हैं? बोले कोई इंजीनियर्स हैं, कोई एंटरप्रेन्योर्स हैं, जो अपने अपने बंद कमरों में बैठे हुए एल्गोरिदम्स के सिस्टम बना देते हैं और वो किसी का प्रतिनिधित्व नहीं करते। They don't represent a political party, they don't represent possibly an ideology also, लेकिन उनको जो ठीक लगता है वो कर देते हैं। कोई बेंगलोर के कमरे में बैठा हुआ, कोई सिलिकॉन वैली के कमरे में बैठा हुआ एल्गोरिदम तय कर सकता है, कर देता है कि उमेश उपाध्याय को क्या देखना चाहिए, क्या नहीं देखना चाहिए। हमको ऐसे लोग क्रिएट करने, पीछे टेक्नोलॉजी वाले लोग जो सोशल मीडिया के बनाने को कंट्रोल करें, उसको समझें, तब हम सोशल मीडिया के असली वॉरियर बन पाएंगे। और राष्ट्रीय हित में, देश के हित में, चूंकि वो पूरी दुनिया के लिए उचित है। हम तो बात भारत की तो करते नहीं ना, सुबह सुबह उठते हैं तो हमारी तो मां पिताजी ने पहले सब समझाया है, विश्व का कल्याण हो, विश्व में शांति हो। खाली घर में शांति की बात तो करते ही नहीं, हम कभी नहीं करते। मतलब हमारे तो जीन्स में घुसेड़ दिया गया है, उदार चरिता नाम तो वसुधैव कुटुंबकम। तो हमारी तो जेनेटिक ऑर्डर ऐसा बना हुआ है ना भाई, इस जेनेटिक ऑर्डर को बचाए रखना दुनिया के लिए बहुत जरूरी है, अन्यथा दुनिया लड़ मर के खत्म हो जाएगी। इसलिए हमको इस नए हथियार को समझना है और राष्ट्रीय हित में जो अंततोगत्वा विश्व के कल्याण के लिए है, उस हित में इसका सही इस्तेमाल करना है, क्योंकि हम जानते हैं कि अंतिम विजय हमारी होगी। इन्हीं शब्दों के साथ आपको बहुत बहुत धन्यवाद मुझे यहाँ बुलाया बात करने के लिए, अपनी बात रखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
हम सबको बोलना है, प्रश्न पूछना है अथवा उत्तर देना है। आप प्रश्न नहीं पूछेंगे तो मंच आपसे प्रश्न पूछेगा फिर। तो ये ध्यान में रहे कि हमको आपस में संवाद के माध्यम से इसको आगे बढ़ाना है।
एक जिज्ञासा किसी की हो तो उसके लिए हमारे दोनों वक्ता अभी उपलब्ध हैं, तो मैं थोड़ी सी लिबरल हो जाता हूँ, लिबर्टी ले लेता हूँ कि सबसे पहला सवाल तो मेरे ही मन में आया है। मैं आदरणीय उमेश उपाध्याय जी से पूछना चाहूँगा कि जैसा कि उन्होंने बताया कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इस हद तक हो गई है हमारे फ़ोन के माध्यम से, लैपटॉप के माध्यम से, इंटरनेट के माध्यम से, कि हम कहाँ हैं, हम क्या खाते हैं, हम किन चीज़ों को पसंद करते हैं, नापसंद करते हैं, हम किन चीज़ों पे एग्रेसिव हो जाते हैं, किन पे डिफेंसिव हो जाते हैं। ये इससे बचने का भी क्या कोई उपाय है? थोड़ा सा अगर इसे अवॉइड कर सकें तो क्या कुछ इससे उपाय है कि हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को भी हम भी मॉनिटर कर सकें?
अब हम सबके घर में मुझे ध्यान है कि अचानक से मेरे बेटे ने मुझे अलेक्सा दे दिया, तो बहुत लोगों के हो घर में होगा। हम सोचते हैं बत्ती बंद कर देता है, बत्ती चालू कर देता है, गाने सुना देता है, गाने नहीं सुनाता, ये सब बड़ा अच्छा लगता है। और हम लोग अक्सर अपने बेडरूम में अलेक्सा लगा लेते हैं। लेकिन असली बात तो ये है कि अलेक्सा जब आप उससे बात नहीं कर रहे होते, आपको रिकॉर्ड कर रहा होता है। तो आपके बेडरूम में जो हो रहा है उसको रिकॉर्ड कर रहा है, और रिकॉर्ड इसलिए कर रहा है कि आप कितना धीमे बोलते हैं वो भी जानना चाहता है। पीछे जो मशीन है, एवरीथिंग is recorded. इस दुनिया में अभी कुछ भी निजी नहीं है, प्राइवेट नहीं है। हम ये कहते हैं ये ऑफ द रिकॉर्ड है, अरे ऑफ द रिकॉर्ड कुछ होता ही नहीं। तो जहां तक संभव हो ऐसी चीजों का कम से कम बेडरूम में ना इस्तेमाल करें, एक बात। दूसरा, इन सब में मैंने बोला ना टेक्नोलॉजी को पीछे समझने की जरूरत है। भाई गूगल मैप आप इस्तेमाल करते हैं, मैं भी इस्तेमाल करता हूं, उसके सेटिंग्स में जाकर जहां जरूरत है वहां इस्तेमाल ना करें। देखिए ये अब पूरी तरह आप सोच पाएंगे फिर तो यार अब हम लोगों को मतलब कहीं, अब तो हम सब जगह मतलब हम लोगों ने तो, मैं जियो में हूं तो हमने तो वहां भी टावर लगा दिए, तो बचेगा कैसे? और आपको कनेक्टिविटी तो पूरा डिस्कनेक्ट करना पड़ेगा, विपसना में जाना पड़ेगा। बट टेक्नोलॉजी को समझ के जहां जहां उसके अंदर प्रिवेंशन के टूल्स हैं उनको कितना संभव हो पाएगा मैं बड़ा मुश्किल है, पर करना चाहिए। लेकिन बहुत बचने का उपाय अब नहीं है।
जैसा उमेश जी ने बताया कि जो बायो इंफॉर्मेशन और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का प्रयोग जो है किया जा रहा है हमें एक तरह से आई वॉच करने के लिए, तो इसको मतलब क्या हम अपना एक ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम इंडिया में इसको बनाने के विषय में कुछ सोच सकते हैं? जैसे आपने बोला टीम बनाने के लिए इस विषय में जो creation of algorithm of social media पे काम कर सके, क्या हम प्रयास कर सकते हैं टीम बना के?
देखिए देखिए भारत, और मैं यहाँ थोड़ा अपने उन लोगों से विपरीत राय रखता हूँ जो ये कहते हैं कि भारत ने IT में बड़ा अच्छा काम किया है। हमने कुली होने में अच्छा काम किया है। भारत में आज कोई भी बड़ी मीडिया, टेक मीडिया कंपनी नहीं है। अपने दुश्मन से भी कुछ सीखना चाहिए। मुझे नहीं लगता कि हमको चीन जैसा बनना चाहिए, इतना कंट्रोल करना चाहिए, लेकिन उन्होंने अपने प्लेटफॉर्म्स डेवलप किए, बनाए। भारत में दुर्भाग्यपूर्ण तरीके से एक विमर्श बना दिया गया, और वो एक विमर्श चलता है ना अपने यहाँ, ये सरकारी है, ये निजी कंपनी है। चीन ने निजी कंपनियों को करके बहुत बड़े-बड़े संस्थान बना लिए, हमने निजी कंपनियों को गाली देना शुरू कर दिया। सरकार बहुत सारे काम नहीं कर सकती है। हमारे पास आज कौन सा प्लेटफॉर्म है? है ही नहीं। और हमारे लोग वहां जाके बना रहे हैं, हमारे लोग सिलिकॉन वैली में बना रहे हैं, और हमारे लोग, आप नाम ले लीजिए एक, आप सब जानते हैं कौन कौन सीईओ हैं, क्या हैं, वो तो बड़े नाम आ गए, लेकिन नीचे कितने सारे लोग हैं। हमने ऐसा माहौल भारत में नहीं बनाया कि भारत की कंपनियां इतने बड़े-बड़े प्लेटफॉर्म्स बनाती, और वो समस्या भारत के लोगों के, राजनीतिक दलों के, सामाजिक संगठनों के कारण उत्पन्न हुई है, जिसने दिमाग में बिठा दिया कि जो निजी होता है, प्राइवेट होता है, वो गड़बड़ होता है। जी, सिविल सोसाइटी ने इस माइंडसेट से बाहर आकर भारत को इतने, और अब अच्छा हो रहा है। कल की रिपोर्ट है कि भारत यूनिकॉर्न बनाने के मामले में तीसरे स्थान पर आ गया। यूनिकॉर्न यानी एक बिलियन डॉलर के कैपिटलाइजेशन की कंपनी। यही लोग करेंगे ना, यही लोग हैं ना। और निजी सरकारी में क्या है भाई, निजी सरकारी तो कागज का खेल है ना, ये इसके नाम है, ये उसके नाम है, इस धरती पर ही है ना सब कुछ। भारत मां का ही पुत्र है ना।
एक सरकार की नौकरी में चला गया, एक प्राइवेट की नौकरी में चला गया। हमको बहुत आवश्यक है ऐसे इंस्टीट्यूशंस क्रिएट करने का जो न्यू टेक को, बायोटेक को, इन्फोटेक को इस्तेमाल करें अपने तरीके से और बड़े-बड़े ऐसे प्लेटफॉर्म्स बनाएं। इसकी बहुत आवश्यकता है।
मैं जैसे कि सोती जी ने कहा था कि वह एक बड़ा तबका है जो कि अपनी ओपिनियन बना रहा है, और यदि मैं इन दोनों चीजों को जोड़ूं जो आपने कही कि एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है जो कि जो आप पसंद करते हैं वही आपके सामने पेश कर रहा है, तो आर देयर सर्टन थिंग्स या कीवर्ड्स जो हम आइडेंटिफाई कर सकें ओपिनियन चेंज करने वालों को? जो न्यूट्रल आदमी ओपिनियन फॉर्म कर रहा है, धीरे धीरे बना रहा है, हम उसको आइडेंटिफाई कैसे करें?
पहले मैं डी प्लेटफॉर्म करने की बात करता हूँ जो कर देते हैं सोशल, जैसे ट्रंप को कर दिया गया और पता नहीं कितने लोगों को किया जाता है। भाई ट्रंप तो बहुत बड़ा व्यक्ति है, बहुत आम अकाउंट्स को कर दिया जाता है, साठ हज़ार एक लाख वाली फॉलोइंग वालों को कर दिया जाता है। कीवर्ड्स हैं, लेकिन वो मैं यहाँ मंच पे अभी नहीं, आप बाद में संपर्क करिएगा या हम कोशिश करेंगे कोई लिस्ट डिस्ट्रीब्यूट हो पाए। कीवर्ड्स हैं। दूसरी बात यह कि जैसा अभी उमेश सर ने कहा कि बहुत सारी चीज़ें कि आप वो ले सकते हैं, जो आप कह रहे हैं ना प्रिकॉशंस, वो आप ले सकते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल लोग वॉइस सर्च जो ज़्यादा करते हैं, जिनका ये लाउड स्पीकर की एक्सेस है, तो एक तो चीज़ है आप टाइप कर कर वो करते हैं सर्च सपोज, तो वहाँ तो वो जो आप कीज़ प्रेस कर रहे हैं उसको रीड कर रहा है। लेकिन अगर आपने माइक की परमिशन दी हुई है अपने फ़ोन में ऑन है, तो आप विश्वास करिए कि ये जो हम डिस्कस कर रहे हैं ना, ये इससे संबंधित कुछ आप अपने घर में कुछ डिस्कस कर रहे होंगे, आपको दो दिन बाद आपकी यूट्यूब फीड पर उसी से संबंधित वीडियो खुद आ जाएगा। आप समझ नहीं पाएंगे आया कैसे कि हम बात कर रहे थे, और बड़ी स्पेसिफिक होती है, मतलब आपके घर में दो ही लोगों के बीच में बात हुई, वो कोई समाज में वो विषय नहीं चल रहा है कि भाई यूट्यूब ट्रेंड करा रहा है। तो देखिए ये तो हमें अवेयरनेस ही ओनली सॉल्यूशन है। जो जिस जिनको आप बता रहे हैं, जो बात है कि जो अपनी ओपिनियन फॉर्म कर रहे हैं, उन तक भी ये अवेयरनेस फैलानी है, उन तक भी ये बताना है। जो अभी उमेश सर ने इतना किया कि किस तरह कॉलोनाइज, ये भी एक कॉलोनाइजेशन चल रहा है, तो ये अवेयरनेस भी हमको फैलानी ना उस पीढ़ी तक। वो प्रिकॉशन वो खुद लेंगे। जो नई पीढ़ी आ रही है वो हमसे आपसे ज़्यादा <laughs> प्रोफिशिएंट है, हमें उन्हें बताने की ज़रूरत नहीं, बस एक बार उनको ये बताना है कि ऐसा हो रहा है, फिर कैसे करना है वो हमसे अच्छा जानते हैं। ग्लोबल टाइम्स के बारे में हर व्यक्ति जानता है भारत में, और अगर नहीं जानता है तो फिर वही बात है, हम उसे बताएं कि वो तो एक गवर्नमेंट का माउथ पीस है। बट ये बात बिल्कुल सही है कि इंफॉर्मेशन वारफेयर, हाइब्रिड वारफेयर जिसको हम बोलते हैं, वो चल रहा है, वो हर हर फ्रंट पे चल रहा है। सर जैसे उन्होंने बात की बायोटेक बायोटेक के फ्रंट पे चल रहा है, इंफॉर्मेशन की तो हम ये डिस्कस कर ही रहे हैं, बहुत बहुत फ्रंट्स पर ये चल रहा है। तो काउंटर करने का तो अल्टीमेटली वही तरीका है, इनोवेशन और अवेयरनेस। मैं आपको एग्जाम्पल दूंगा, हालांकि अपनी बात नहीं करनी चाहिए। जब ये डोकलाम का आपने जिक्र किया, मेरे को मैंडरिन नहीं आती है, मैं गया गूगल को यूज़ किया, हमने भी चाइना के खिलाफ प्रोपेगेंडा किया, थ्रू Twitter किया, इंग्लिश में लिखा, वो मैंडरिन में ट्रांसलेट हो गया, हमने उसको Twitter पे डाल दिया। और विश्वास मानिए कि चाइना के अंदर भी ऐसे लोग बैठे हैं कि जो उसको वहाँ का जो सोशल मीडिया है वाइबो, वहाँ पर वो चीज़ पहुँच जाती है। और हमारे भी वो सारी बातें मन से कहने की नहीं है, हमारे भी लोग हैं, वो भी काम करते हैं, तो वो पहुँच जाती है। लेकिन फिर बात वही है, ग्लोबल टाइम्स इंडिपेंडेंट नहीं है, लेकिन आप इंडिपेंडेंट हैं, तो आपका रोल बहुत बड़ा हो सकता है अगर आप इनोवेशन और स्मार्टली इस चीज़ों को यूज़ करें, तो वो आप अपनी बात चाइना के अंदर भी पहुंचा सकते हैं। हालांकि वो आयरन वाल है, उसको पेनिट्रेट करना इतना आसान नहीं है, लेकिन फिर भी क्योंकि उनकी जो डायस्पोरा है, जो उनके जो प्रवासी चीनी लोग हैं, वो भी पूरे विश्व में फैले हुए हैं, जैसे तो उनके थ्रू भी बहुत सारी चीज़ें जाती हैं। वहाँ पर बहुत सारे संगठन हैं, जैसे एक फालुन गोंग कर कर एक है जिसको वहाँ पर निष्कासित किया, उसने जो है प्राचीन जो योग की विधियाँ हैं, जो वहाँ का प्राचीन धर्म था, प्रकृति से जुड़ा शिंतोइज्म, ताओइज्म, उस सब को मिलाकर बुद्धिज्म को उन्होंने एक वो डेवलप किया और उसके बहुत बड़े वहाँ पर फॉलोइंग है। और उन उनके जो नेता हैं उन सबको उन्होंने निष्कासित कर रखा है, पूरे विश्व में फैले हुए हैं, लेकिन उनके कनेक्शंस तो है ना, उनके वहाँ चाइना के अंदर कनेक्शंस तो है ना। तो आप क्या फिर वही बात है कि क्या हम उन लोगों से संपर्क में हैं, क्या हमको मालूम है, और क्या हम अपनी बात उन तक पहुंचा पा रहे हैं, उनको आर्म कर पा रहे हैं, उनको कुछ ऐसा ऐसा हथियार दे पा रहे हैं कि वो उसको वहाँ इस्तेमाल कर पाएँ। तो यही यही सब है बस इनोवेट, कोई ऐसी खास बात नहीं, बस थोड़ा सा डीपली थिंक करने की आवश्यकता।
एक चीज इसमें मैं जोड़ता हूं, मैं इतना बोलूंगा कि डोकलम जो हुआ, और ये उदाहरण है इस बात का कि इंफॉर्मेशन वॉर में भारत ने बहुत अच्छा काम किया। देखिए, सोशल मीडिया का जितना मीडिया का जितना बेहतर इस्तेमाल किया, हमें मालूम नहीं कि डोकलम की पहाड़ियों पर क्या हुआ, कोई नहीं जानता कितने लोग मारे गए, कैसे हुआ, कितने लोग शहीद हुए। भारत के मीडिया ऑर्गेनाइजेशन सरकार के ने इतना खूबसूरत काम किया, मैं कह नहीं सकता। उन्होंने तुरंत ये स्थापित कर दिया वर्ल्ड मीडिया के अंदर कि चाइना एग्रेसर है। उन्होंने बता दिया कि हमारे पंद्रह लोग शहीद हुए, चीन बता नहीं पाया। तो किसी ने कहा पैंतीस हुए, किसी ने कहा चालीस हुए, किसी ने कहा साठ हुए। तो सोशल मीडिया का बहुत बढ़िया इस्तेमाल भारत सरकार के लोगों ने किया और दुनिया भर मानता है कि वो एग्रेसर था। ये जिसको बोलते हैं ना सोशल मीडिया में पहले मारे सो मीर, जो पहले अपनी बात रख दे, ठीक से रख दे, तर्कपूर्ण तरीके से रख ले, भारत ने किया और स्थापित हो गया कि चीन एक आक्रमणकारी देश है। तो डोकलम का जो उदाहरण है वो भारत के लिए बहुत गर्व का विषय है कि हमारी एजेंसियों ने, इंफॉर्मेशन एजेंसियों ने कितना खूबसूरत काम किया।